नमस्कार साथियों, nirmana classes Ayodhya में आपका हार्दिक स्वागत है। समस्या और समाधान की अगली कड़ी में मैं आपके समक्ष उपस्थित हूँ। एक क्वेश्चन आया हुआ है, देखने में बहुत लंबा चौड़ा लग रहा है, उसी हिसाब से आपको दिमाग भी लगाना पड़ेगा। प्रश्न यह है कि
आ, बा, सा, दा और खा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच व्यक्ति हैं। या के घर डाका डालने, यानी कि आप पेपर सॉल्व करते समय भी कभी-कभी उलझन हो जाती है, उस उलझन को भी न रखिएगा, ठीक है। कहने का मतलब है यहाँ तक एक हिस्सा है, यहाँ से अगला हिस्सा है। आ, बा, सा, दा और खा या के घर डाका डालने के लिए निकल पड़े। क्या करने? dakaiti करने के लिए निकल पड़े। खा नशे के कारण अपने साथियों के साथ नहीं चल सका। इन पांच में से एक खा जो था वो नशे के कारण, नशे में ज़्यादा था, साथियों के साथ नहीं चल सका और एक पेड़ के नीचे लोटपोट हो गया, नहीं चल पा रहा था, ओवर ड्रंक था, लोटपोट हो गया। वहीं एक पेड़ के नीचे कहा भैया आप लोग जाइए, मैं नहीं जाऊंगा, मेरी हिम्मत नहीं है। आ, बा, सा और दा यानी चार लोग या के घर घुसे और वहाँ बल प्रदर्शन करके सोने के जेवर उठा ले गए। यानी कि घर में घुसने के बाद बल प्रदर्शन किया, आतंकित किया और सोने के जेवर उठा ले गए। फिर उस स्थान पर गए जहां खा पेड़ के नीचे लेटा था, खा अभी भी लेटा हुआ था, वहां पहुंचे और लूट के माल में उसका हिस्सा उसे दे दिया। यानी कि जो पांच लोगों के बीच डिवाइड होना था उसका जो हिस्सा था वो उसको दे दिया और चले गए। अब क्या है प्रश्न, क्या खा ने कोई अपराध किया है, कारण सहित बताइए। ठीक है, क्या खा ने कोई अपराध, यानी कि जिन्होंने लूट की उनके बारे में नहीं, खा जो पेड़ के नीचे सो गया था उसके बारे में पूछा गया। ऐसे प्रश्न आते हैं। अभी कुछ और प्रश्न भी मिले हैं, अति विशेष प्रश्न मिले हैं इसी तरीके से। तो ऐसे प्रश्न जब आते हैं तो थोड़ा सा दिमाग लगा करके उत्तर देना चाहिए, अन्यथा गलती हो जाती है, छोटी-छोटी गलतियां होती हैं। और ऐसे प्रश्नों में बहुत बार हिंट भी होता है, हिंट भी होता है, तो थोड़ा सा हिंट भी सीखते हुए चले हम। ठीक, यहाँ पर इन्होंने क्या लिखा, आ, बा, सा, दा और खा, ये कितने पर्सन हैं? पांच पर्सन हैं। या के घर डाका डालने गए, ठीक, ये किसके लिए आगे बढ़ रहे हैं? dakaiti के लिए आगे बढ़ रहे हैं, ठीक। लेकिन ये जो खा था ये पेड़ के नीचे सो गया, ठीक है, पेड़ के पास लोटपोट हो गया, उन्हीं की भाषा में समझते हैं, लोटपोट हो गया। अब ये चार लोग गए, आ बा सा दा गए, ठीक है, या के घर में घुसे और वहां बल प्रदर्शन करके जेवर उठा ले गए। इन्होंने बल प्रदर्शन करके और लूट के माल में हिस्सा दिया, यानी कि इन्होंने लूट की, रॉबरी की, ये बात आपके प्रश्न में हिंट है, क्योंकि आप जानते हैं कि लूट के ही कंटेंट होते हैं सारे, सिर्फ एक कंटेंट बढ़ जाए यानी पांच लोग संयुक्त होकर लूट करें तो dakaiti. तो अभी जब पांच लोग मिलकर जा रहे थे तो dakaiti करने जा रहे थे, लेकिन खा पेड़ के नीचे लोटपोट हो गया, तब चार लोग बचे तो उन्होंने लूट की। ये प्रश्न में हिंट भी मिल रहा है, कंफ्यूजन की स्थिति नहीं होनी है, कंफ्यूजन की स्थिति नहीं होनी है। अब हमें लायबिलिटी किसकी बतानी है, खा की लायबिलिटी को बताना है। ठीक, तो मैंने इस तरह क्यों बनाया, उसका कारण है। कारण ये है कि ये जो dakaiti है इसके लिए सब लोग मिलकर जा रहे हैं, तो इन्होंने क्या कर रखा है, तैयारी कर रखी है, प्रिपरेशन कर रखा है। जब पांच लोग थे dakaiti करने की, इन लोगों ने तैयारी की और dakaiti करने के लिए जा रहे हैं, लेकिन नशे के कारणवश खा रुक गया, तब dakaiti नहीं हो सकती क्योंकि अब चार ही व्यक्ति बचे हैं, पांचवा नहीं बचा है। ठीक, अब बात आती है, कभी-कभी मन में आता है कि धारा चौंतीस तो नहीं अप्लाई होगी। नहीं, बात वो नहीं है। बात है यहाँ पर अगर आप सामान्य आशय आदि सोच रहे हैं, कॉमन इंटेंशन आदि सोच रहे हैं, वो ठीक है, लेकिन पार्टिसिपेशन इन एक्ट, इस बात को भी ध्यान में रखना है। ठीक है, कई बार क्या होता है कि लगता है कि पांच लोग dakaiti के लिए गए, मेंटली कंसर्न है, कोई समस्या नहीं है, गए, भले एक लोग रुक गए, भले ही एक लोग रुक गए और चार लोगों ने डक-, जो है वहाँ पर लूटपाट किया तो ये dakaiti ही होगी, ऐसी भी गलती हो जाती है। ये गलती आपको नहीं करना है। ठीक है, पढ़ते समय ध्यान रखना है ताकि वहाँ पर दो घंटे तीन घंटे में जब आप सॉल्व कर रहे हो प्रश्न तो फालतू की चीज़ें, एक्स्ट्रा चीज़ें गलत जगहों पर ना आए, नहीं तो गलती हो जाएगी। धारा चौंतीस अप्लीकेबल यहाँ नहीं होगा। ठीक, क्यों नहीं बता रहे हैं, नशे के साथ लोटपोट, वो पार्टिसिपेशन नहीं कर रहा है एक्ट में, वो कंसेंट की भी एक लिमिट होती है कि किस जगह तक कॉमन कंसेंट को वैल्यू दी जाती है, उसकी एक लिमिट होती है, लिमिट से ऊपर नहीं आप जो है लाइबिलिटीज़ का निर्धारण कर सकते हैं। तो उसकी हिस्सेदारी कहाँ तक थी, कहाँ तक होशो हवास में था, तैयारी तक था। तो dakaiti स्पेशली एक ऐसी हमारी कह सकते हैं धारा है जहाँ पर, जहाँ पर आप जानते हैं कि इसकी तैयारी भी दंडनीय होती है। ठीक है, dakaiti स्पेशल एक ऐसी धारा है, ठीक है, कई अपराधों में है, भारत सरकार के विरुद्ध युद्ध आदि में भी है, लेकिन dakaiti एक यहाँ पर इस पोर्शन में एक स्पेशल ऐसा है जो तैयारी के लिए भी दंडनीय होता है। तो पहला अपराध खा का क्या बनता है, यानी कि इतने पार्ट को अगर हम देखते हैं, इतने पार्ट को, क्योंकि ये रुक गया है पेड़ के नीचे, तो तैयारी के लिए ये धारा 399 dakaiti की तैयारी, ठीक है, dakaiti की तैयारी करना, इसके लिए तो लाइबल हो जाएगा, लेकिन लूट के लिए लाइबल नहीं होगा। बटे धारा 34 के तहत भी लूट के लिए लाइबल नहीं होगा। यह बात आप ध्यान रखे रहिएगा, धारा 34 की अपनी लिमिट है। अगली बात फिर आती है कि यहां जहां तक लूट हुई वहां तक तो नहीं, फिर आए लूट के माल में उसका हिस्सा उसे दे दिया, लूट के माल में उसका हिस्सा उसे दे दिया, अब वो अपना हिस्सा ले लिया, हिस्सा ले लिया तो इसके लिए भी खा की एक लाइबिलिटी बनेगी, ठीक है। क्या बनेगी? चुराई संपत्ति प्राप्त करना, ठीक है, यह लाइबिलिटी भी बनेगी, क्योंकि अब चोरी की संपत्ति उसने जब उसको दे दिया गया तो उसने ले लिया, अब ले लिया तो जाहिर सी बात है उसके लिए आपको दंडित किया जाएगा, ठीक है, दंडित किया जाएगा। तो 410 में चुराई गई संपत्ति को बताया गया है, 410 में चुराई गई संपत्ति, चाहे वो लूट की हो, चोरी की हो, उद्यापन की हो, dakaiti की हो, किसी भी प्रकार से प्राप्त की गई संपत्ति हो, चुराई गई संपत्ति की ही कैटेगरी में आता है। और साथ ही साथ इसने प्राप्त किया, यानी कि धारा 411 का अपराध किया, 399 और धारा 411 का अपराध किया। अब ये 411 की हेडलाइन में ना उतरिएगा कि बेईमानी पूर्वक प्राप्त करने वाले को दंडित किया जाता है। अरे इसमें स्वतः अंतर्निहित है, जो संपत्ति ही बेईमानी पूर्वक किसी और ने प्राप्त की, उससे अगर आप प्राप्त करते हैं और आपको तो पता है कि ये लूट की संपत्ति है, तो आप भी बेईमानी पूर्वक ही प्राप्त करते हैं, इसलिए 411 में भी उसकी लाइबिलिटी तय की जाएगी डिसऑनेस्टली रिसीविंग स्टोलन प्रॉपर्टी के रूप में, ठीक है। और ऐसी संपत्ति बेईमानी से प्राप्त करना, ठीक है, जो dakaiti, तो यहाँ dakaiti हुई नहीं थी, 412 वाला होगा नहीं, क्योंकि dakaiti नहीं हुई थी, लूट तक ही मामला रह गया था। इसलिए इस बात को ध्यान रखना है कि हमें 411 में दंडित करना है। यानी कि हम क्या लिखेंगे उत्तर में, जो उपरोक्त दृष्टांत दिया गया है उसके अनुसार खा ने दो अपराध किए हैं, dakaiti की तैयारी का अपराध किया है और चुराई गई संपत्ति को प्राप्त करने का अपराध किया है। इन दो धाराओं में उसको 399 में और 411 में दंडित किया जाएगा, लूट या dakaiti के लिए दंडित नहीं किया जाएगा। प्रश्न समझिए, प्रश्न के भाव को समझिए, अन्यथा जो चीजें मैंने बताई अचानक से दिमाग में आता है कि यहाँ ये भी होगा, साथ दे रहा है, मेंटल कंसेंट चल रहा है, सब कुछ चल रहा है, तो पूरी आईपीसी वहीं खिचड़ी बन करके रह जाएगी, तो खिचड़ी बनाते रह जाएंगे, दाल भात अलग नहीं होगा। इसलिए इस चीज़ को समझिए कि वो प्रश्न पूछना क्या चाह रहा है, एग्जैक्टली उसका आंसर क्या होगा, अदरवाइज समस्या हो जाएगी। तो ये आज का दृष्टांत था, आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल यदि आपने नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा लें। ये स्पेशली आपकी सीरीज चल रही है, यूपी एपीओ, Bihar apo दोनों की परीक्षाएं होने वाली हैं, जुडिशरी भी आने वाली है और समस्या समाधान में हमेशा आपको समस्या रहती है कि अगर हमारे पास उत्तर है भी तो कारण हम नहीं जानते हैं और कारण नहीं जानते हैं तो आजीवन कन्फ्यूजन बना रहता है। मैं उसको कोशिश कर रहा हूँ, प्रयास है कि दूर हो जाए ताकि कोई भी कन्फ्यूजन ना रहे। इसको मेंटेन करिए, वीडियो लाइक करें, शेयर करें ताकि और भी आपके मित्र लोगों तक पहुँच सके। अगले वीडियो में मैं पुनः किसी समस्या के साथ रहूँगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।